जय हिंद। इस वीडियो में बात करेंगे कुल दो स्टॉक के बारे में। एक का नाम है kbc global और दूसरे का नाम है ONGC। इन दोनों कंपनियों के भी हाल ही में क्वार्टर टू के नतीजे आए हैं। नतीजे दोनों के अच्छे नहीं आए हैं, निराशाजनक ही आए हैं, लेकिन उसके बावजूद एक स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है और दूसरे स्टॉक में हल्का गिरावट देखने को मिल रहा है। जैसा मैं अपने हर एक वीडियो में बताते आता हूं कि क्वार्टरली रिजल्ट का कंपनी के भविष्य पर, कंपनी के फंडामेंटल पर कोई इंपैक्ट देखने को नहीं मिलता। शॉर्ट टर्म में हल्का फुल्का गिरावट या चढ़ाव देखने को मिलता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। इस वीडियो में हम समझेंगे कंपनी के क्वार्टर टू के नतीजे कैसे आए हैं और इन नतीजों को लेकर कंपनी के शेयर प्राइस पर आने वाले कुछ दिनों के अंदर क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, इसी के बारे में बात करेंगे। साथ में यह भी बताऊंगा कि ONGC ने डिविडेंड देने की बात कही है, डिविडेंड कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा, इसके बारे में भी बात होगी। लेकिन शुरुआत करते हैं हम लोग kbc global से। kbc global एक पेनी स्टॉक है और जाहिर सी बात है जब पेनी स्टॉक है तो इसमें आम निवेशकों का पैसा, रिटेल निवेशकों का पैसा ज़्यादा लगा हुआ है। kbc global कारदा ग्रुप का ही एक पार्ट है जो कि नासिक महाराष्ट्र की कंपनी है और यह रियल एस्टेट से जुड़ी हुई कंपनी है। साथ में कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में भी कंपनी का कारोबार है। जनवरी 2022 में यानी कि इसी साल तकरीबन इसने बीस रुपये के आसपास हाई लगाया था। बीस रुपये का हाई बनाने के बाद प्राइस कंटिन्यूस डाउन आने लगा और अभी कम हो होकर इस कंपनी का शेयर प्राइस दो रुपये छब्बीस पैसा के आसपास आ गया है। प्राइस कम क्यों होने लगा? क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल कमजोर होने लगे। अभी जो इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट आए हैं उसमें इस कंपनी की जो टोटल कमाई हुई है वो हुई सिर्फ चौदह करोड़ चालीस लाख रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन में जो कंपनी का रेवेन्यू प्राप्त हुआ वो हुआ था इक्कीस करोड़ तेरह लाख रुपया। और यदि साल भर पहले के सेम क्वार्टर में देखें तो कंपनी की जो टोटल कमाई हुई थी वो हुई थी सत्रह करोड़ छब्बीस लाख रुपए। यानी कि आप देख सकते हैं इस बार जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया है इसमें पिछले साल के क्वार्टर टू से और पिछले क्वार्टर से भी कमाई कम हुआ है, रेवेन्यू कम हुआ है। यानी आसान भाषा में कहें तो पहले इसका फंडामेंटल ठीक था, अब धीरे धीरे कमज़ोर होते जा रहा है, इसी वजह से शेयर प्राइस भी धीरे धीरे डाउन होते जा रहा है। और यहाँ हमने अभी रेवेन्यू की बात की, यदि प्रॉफिट की बात करें तो जाहिर सी बात है जब रेवेन्यू कम हुआ है तो प्रॉफिट भी कम होगा। तो इस बार जो कंपनी की टोटल प्रॉफिट हुई है वो हुई है सिर्फ एक, एक लाख तीन हज़ार रुपये और पिछले क्वार्टर में यह हुआ था दो लाख छब्बीस हज़ार रुपया। तथा साल भर पहले के सेम क्वार्टर की बात करें तो उस समय इस कंपनी की जो टोटल, अ, प्रॉफिट हुआ था वो हुआ था चार लाख इक्यावन हज़ार रुपये। तो आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट में भी रेवेन्यू कम होने के साथ साथ गिरावट हो रहा है। यही सिर्फ यही बात नहीं है, इसके फंडामेंटल कमजोर हो रहा है, टेंशन की बात यह भी है कि इस कंपनी के प्रमोटर्स भी धीरे धीरे गायब होते जा रहे हैं। kbc global में पिछले क्वार्टर में जहां सिर्फ अठारह साढ़े अठारह परसेंट के आसपास प्रमोटर्स की हिस्सेदारी थी, अभी कम होकर ये बारह परसेंट के आसपास रह गई है, जो कि चिंता वाली बात है। जब किसी कंपनी के प्रमोटर्स गायब होने लगते हैं अपने कंपनी से तो वो ये अच्छी बात नहीं होती है कंपनी के लिए और कंपनी के निवेशकों के लिए। समझना होगा कि प्रमोटर्स क्यों गायब हो रहे हैं, इसके पीछे लंबा चौड़ा इस पर बहस किया जा सकता है, लेकिन फिलहाल इसकी जरूरत यहाँ नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ आपको करना क्या है। इस कंपनी का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल निकल कर सामने आ रहा है वो दो रुपये छब्बीस पैसा और उसके बाद एक रुपये बानवे पैसा। यानी कि यदि इस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन जाता है तो सामान्यतः दो रुपये छब्बीस पैसा तक जाकर ठहर जाना चाहिए, या उससे भी नीचे जाता है तो एक रुपये बानवे पैसा पर जाकर इसका प्राइस ठहर जाएगा और फिर वहाँ से सपोर्ट लेकर प्राइस ऊपर उठेगा। यदि ऐसा नहीं होता है तो आपको इस स्टॉक में ज़्यादा दिन तक बने रहने की जरूरत नहीं है, आप इससे बाहर निकल जाएगा, क्योंकि फंडामेंटल इस कंपनी के नज़दीक के समय में बेहतर होते हुए नहीं दिख रहे हैं।
ये हो गई kbc global की बात। तो बात करते हैं Ongc की। Oil and natural gas corporation limited इस कंपनी का पूरा नाम है। हम जानते हैं कि यह भारत की largest crude oil natural gas company है। इकहत्तर परसेंट डोमेस्टिक शेयर है Ongc का पूरे भारत भर में नेचुरल गैस के मामले में। अब यदि इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट की बात करें तो इस बार इस कंपनी के जो नतीजे आए हैं उसमें इस कंपनी का कमाई और प्रॉफिट दोनों कम हुआ है। रेवेन्यू की बात करें तो जहां पिछले क्वार्टर में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू था एक लाख बिरासी हज़ार करोड़, वहां से कम होकर अभी एक लाख अड़सठ हज़ार करोड़ रह गया है। जब कमाई कम हुई तो प्रॉफिट भी कम होना स्वाभाविक है। इस बार इस कंपनी का जो टोटल प्रॉफिट हुआ है वो सिर्फ छः हज़ार आठ सौ तीस करोड़ हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में यह प्रॉफिट आठ हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़ था। आप पूछ सकते हैं कि ये कमाई और ये प्रॉफिट कम क्यों हुआ है। देखिए, किसी कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट में प्रॉफिट और कमाई होना उसके बहुत सारे परिस्थितियों पर डिपेंड करता है, लेकिन यहाँ एक मेन वजह जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। भारत सरकार ने, यानी कि मोदी सरकार, जो कि टैक्स लगाने के लिए मशहूर है, हर एक अननेसेसरी टैक्स लगा दी जाती है, चाहे कंपनियों की बात हो चाहे आम आदमी पर बात हो, टैक्स लगाने में सरकार माहिर है। तो इस साल के जुलाई में सरकार ने क्या किया, यानी कि मोदी सरकार ने क्या किया, जितनी भी तेल वितरण करने वाली कंपनियां हैं उनके ऊपर वाइंड फॉल नाम का एक टैक्स लगा दिया। कंपनियों ने पूछा ये टैक्स क्यों, तो सरकार ने कहा कि चूंकि तेल कंपनियां ज़्यादा कमा रही हैं इसलिए हमें भी उस कमाई का कुछ हिस्सा चाहिए टैक्स के रूप में। तो सरकार ने ये वाइंड फॉल टैक्स जुलाई दो हज़ार सॉरी हाँ जुलाई दो हज़ार बाईस से लगा दिया। अब कंपनियों को कमाई का एक हिस्सा टैक्स के रूप में सरकार के पास जाता है, जिससे सरकार अपना मनपसंद का काम खुद का काम करती है। इसीलिए इस बार तेल कंपनियों के जो रेवेन्यू हुआ है, जो प्रॉफिट हुआ, उनमें गिरावट देखने को मिली है। अब हम लोग बात करते हैं कंपनी डिविडेंड भी देने जा रही है। हम जानते हैं कि Ongc एक ऐसी कंपनी जो साल में दो तीन बार या चार बार तक डिविडेंड देती है। इस बार जो कंपनी डिविडेंड देने जा रही है वो छः रुपये पचहत्तर पैसा प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड देने जा रही है और उसका रिकॉर्ड डेट रखा गया है इक्कीस नवंबर, यानी कि इक्कीस नवंबर के पहले तक जिस व्यक्ति के पास Ongc के शेयर रहेंगे उन्हें ही डिविडेंड मिलेगा और ये जो डिविडेंड का पैसा है ये आपके अकाउंट में तेरह दिसंबर के पहले तक आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये अपडेट आपको पसंद आया होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी। मन में कोई भी कंफ्यूजन या सवाल है, आप हमसे बात करना चाहते हैं तो कमेंट में अपनी बात रख सकते हैं। पर्सनली जुड़कर मुझसे बातें करना चाहते हैं तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप अपना बेस्ट डीमेट अकाउंट Angel One के साथ ओपन करा सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।